Hey guys, this is Kuldeep and you are watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Saudi Arabia-Pakistan की और चाइना का रोल इन दोनों के relation के बीच में। Because काफ़ी सारे because काफ़ी दिनों से सऊदी अरेबिया और pakistan के relation के बीच में थोड़ा टसल चल रहा है। सो, ये काफ़ी सारे मतलब काफ़ी न्यूज़ न्यूज़ आर्टिकल की कटिंग है, तो इसमें पता लगेगा कि इसमें एक स्टेज स्टेज चल रही है कि pakistan और सऊदी अरेबिया के relation के बीच में। लाइक ये पहला है कि Saudi crown prince Salman snub Pakistan PM Imran and recalled his private jet. So Pakistan PM जो यूएस की तरफ जा रहे थे यूएन यूएनएससी की मीटिंग अटेंड करने, तो उसी विजिट के दौरान सऊदी सऊदी क्राउन प्रिंस ने अपना प्राइवेट जेट वापस मंगा लिया। So this is the one. Second one is Pakistan borrow जो एक बिलियन डॉलर, pakistan एक बिलियन डॉलर बोरो किया चाइना से सऊदी अरेबिया को रीपे करने के लिए, और ये अर्जेंटली सऊदी अरेबिया ने मांगा था। So this is the second. Third is the blow to the Islamabad as Saudi crown prince Saudi crown prince ने जो जो pakistan के आर्मी चीफ थे कमर बाजवा, उनको उनसे मिलने के लिए मना कर दिया। सो, ऐसे काफ़ी सारे स्टेजेस चल रहे हैं कि ऐसे इनसे pakistan और सऊदी अरेबिया के जो बीच में जो relation है, international relation, उनमें थोड़ी खटास पैदा हुई है। सो, इस वजह से after snub the Bajwa from Saudi, Pakistan foreign minister leaves for China. So हर चीज़, हर छोटी चीज़ पर कुछ भी अगर pakistan का कोई भी छोटी चीज़ होती है तो उनके फॉरेन मिनिस्टर या उनके मिनिस्टर या प्रेसिडेंट चाइना जाते रहते हैं। सो, ये तो कॉमन सी बात है। सो, आप सभी लोग UPSC Library को telegram, फेसबुक एंड Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मैं डेली न्यू आर्टिकल्स पोस्ट करता हूँ जो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। सो, ये मैप है वर्ल्ड का। सो, इसमें ये हमारा प्यारा भारत, सो India ये हमारा, सो India के लेफ्ट में से या India के वेस्ट में ये बहुत बहुत ही अच्छा कंट्री pakistan है। सो, इस pakistan के India के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करता है, प्लस मैरीटाइम बॉर्डर भी शेयर करता है। और pakistan India का जो लैंड बॉर्डर है, जो India जो pakistan के साथ लैंड बॉर्डर करता है, वो third largest longest sorry third longest border है after China, आप sorry after Bangladesh and China. So third longest border है, ये याद रखना। Then this is Saudi Arabia. Saudi Arabia और India किसी सऊदी अरेबिया India के साथ कोई भी लैंड बॉर्डर शेयर नहीं करता। सो अगर India को India को सऊदी अरेबिया जाना हो या तो एयर रूट के ज़रिए या सी रूट के ज़रिए।
So Pakistan and Arab world, so Pakistan और अरब वर्ल्ड के कैसे अगर उन दोनों के बीच में रिश्ते कैसे ख़राब हुए। So Pakistan has been angry with the UAE invitation to India. So actually UAE ने India को इन्विटेशन, इन्विटेशन दिया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन में, जो इसको ओआईसी बोलते हैं। सो ओआईसी की 2019 की जो मीटिंग में India को इन्विटेशन दिया। सो इस वजह से pakistan, Pakistan has been angry. Then second is the Saudi Arabia reluctance on the convene in a meeting to condemn the India, Indian action in Kashmir. So India ने जो लास्ट ईयर 370 जो रिपील किया, जो हटाया था जम्मू कश्मीर से, सो उसकी अगेंस्ट में सऊदी अरेबिया ने कोई भी स्टेप अगेंस्ट में नहीं लिया। सो उस चीज़ की वजह से pakistan और also has been angered. Then while Pakistan appear to be dreaming of a new regional alliance with Turkey, तो इस वजह से यहाँ पर सऊदी अरेबिया गुस्सा हो गया या उसमें उसको दोनों के बीच में टसल होने लगी, बिकॉज सऊदी अरेबिया अपने आप को मुस्लिम वर्ल्ड का एक वो लीडर मानता है, बट pakistan टर्की और ईरान के साथ एक नया रीजनल अलायंस क्रिएट कर रहा है, जिसको या जो ओआईसी या ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन है उसको रिप्लेस करेगा। ऐसा ये रीजनल pakistan का मानना है। So Pakistan is also batting the rising China and the assertive Russia. So Pakistan आखिर इतना सारी चीज़ें सऊदी अरेबिया बाकी अदर कंट्रीज़ के अगेंस्ट में कैसे करे, बिकॉज pakistan को चाइना और रशिया का सपोर्ट मिला हुआ है। So both China Russia both support this new geopolitical formation as the part of their own effort to oust the America. So Middle East से अमेरिका की प्रेजेंस ख़त्म करना, ये ही सो इसी वजह से pakistan को चाइना और रशिया का सपोर्ट मिला हुआ है। So Saudi Arabia-Pakistan, सो ये इन दोनों के relation स्टार्ट ऐसे ही नहीं थे, स्टार्टिंग से भी ख़राब नहीं थे, बिकॉज सऊदी अरेबिया ने जब India pakistan जब वॉर हुई थी 1971 में, तो सऊदी अरेबिया ने India का साथ नहीं दिया था बल्कि pakistan का साथ दिया था, और उसके बदले में Saudi Arabia also transferred arms and equipment to Pakistan. So जब वॉर हो रही थी तो सऊदी अरेबिया ने pakistan को आर्म्स ट्रांसफ़र किए, कुछ इक्विपमेंट ट्रांसफ़र किए, फाइनेंशियल हेल्प भी प्रोवाइड करी। और ऑल्सो इसके बाद सऊदी अरेबिया ने India को, India को जो बांग्लादेश, जो India ने 1971 की वॉर जीत ली थी, सो उसके बाद बांग्लादेश, बांग्लादेश, बांग्लादेश कंट्री का क्रिएशन हुआ। सो उस चीज़ पर सऊदी अरेबिया ने India को बोला और उसके इस एक्शन को बोला कि इस तरह treacherous and contrary to all international community, बहुत ही कड़े शब्दों में इस, इसकी वो बहुत ही कड़े शब्दों में सऊदी अरेबिया ने India की आलोचना करी। Then Saudi has private provided oil and deferred payment to Pakistan whenever it ran into economic difficulty. So जब भी pakistan को इकोनॉमिकली कोई भी या फाइनेंशियली कोई भी ज़रूरत पड़ती थी तो सऊदी अरेबिया हमेशा अपनी हेल्प प्रोवाइड करता था। सो, ये पहले सऊदी अरेबिया और pakistan के relation हुआ करते थे।
बट अब सऊदी अरेबिया और India के relation कैसे हैं? So Saudi Arabia increasing friendly supportive nature towards India. जो Saudi Arabia India के तरफ फ्रेंडली फ्रेंडली सपोर्टिव नेचर इनकी हो रहा है। और ग्रेजुअली ये सब हुआ है जो अपने वहाँ के जो अभी प्रिंस, क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद MBS, जिसको मोहम्मद बिन सलमान, सलमान बोलते हैं, इनके प्रेजेंट इनके अंडर काफ़ी ज़्यादा India और सऊदी अरेबिया की relation और ज़्यादा इंक्रीज हुए हैं। Because he want diver because he want diversify Saudi Arabia heavy oil dependent economy. जो सऊदी अरेबिया की अभी जो डिपेंडेंसी है वो अपनी ऑयल इकोनॉमी है। सो, अपनी जो, जो डिपेंडेंसी है उसको और डाइवर्सिफाई करने के लिए वो India को एज ए India को as a valuable valuable partner की तरह देखते हैं। सो, इस वजह से वो India की तरफ थोड़ा टिल्टेड है या, या India को India की तरफ या अपना इन फ्रेंडली या सपोर्टिव नेचर थोड़ा इंक्रीज कर रहे हैं। सो, यहाँ पर भी सऊदी अरेबिया कोई वैसा नहीं, सिर्फ एक इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से ही India को अभी देख रहा है। सो सऊदी अरेबिया और वैसे और देखा जाए तो Saudi Arabia is India's fourth largest trade partner. So Saudi India Saudi Arabia का India का last fourth trade part last fourth trade partner. So इससे पहले कौन है? ऑल्सो चाइना फर्स्ट है, then USA second, third is Japan. So it's a major source energy, ये पार्टनर कहलाएंगे। Also India imports around 18% of crude oil requirement from the Saudi Arabia, which is also a major source of LPG for India. So India, Saudi Arabia से 80% ऑफ क्रूड ऑयल जो India लेता है वो सऊदी अरेबिया से 80% लेता है। सो, ये एक, एक मेजर रीज़न है सऊदी अरेबिया की India की तरफ टिल्टेड हुआ है। Then जब India ने अपना ऑयल इंपोर्ट ईरान से कट कर लिया था या स्टॉप कर लिया था, वो जो कि यूएसए ने बोला था या यूएसए के थ्रेट जो सेक्शन सैंक्शन का जो थ्रेट दिया था, सो उसकी जो भरपाई किसने की थी? सऊदी अरेबिया ने। सो ये ऑल्सो एक, एक रीज़न हो सकता है। Then China's factor on Pakistan, जो pakistan के ऊपर चाइना का फैक्टर क्या है? Because pakistan की फॉरेन पॉलिसीज़ में आज के टाइम पर चाइना का बहुत बड़ा रोल है या बहुत बड़ा हाथ है बोल सकते हैं। Because pakistan अब because pakistan और चाइना एट pakistan और चाइना एक दूसरे को क्या बोलते हैं? All weather allies and iron brother, ऐसा pakistan बोलता है। चाइना भी बोलता है लेकिन मानता नहीं है, वो बात अलग है। Because China has supported Pakistan on the Kashmir issue, because China Pakistan को कश्मीर इशूज पर सपोर्ट करता है। और लास्ट ईयर इन्हीं ओवर द लास्ट ईयर जो लास्ट ईयर में चाइना ने pakistan के इस इशू को सपोर्ट करने के लिए यूएन, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में इस इशूज़ को 3 बार उठाया है over the last year, last year में। सो, और इसके अलावा because ये जम्मू कश्मीर का रेज इसलिए उठा रहे हैं because जम्मू कश्मीर के एरिया में जो उसका सीपैक का जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो उस एरिया से होते हुए चल रहा है। सो, इसमें भी चाइना का ही इंटरेस्ट है, ना कि pakistan का इंटरेस्ट। सो चाइना अगर सपोर्ट कर रहा है तो pakistan उसमें चाइना का ही इंटरेस्ट है। सो, Also China is emerge as the Pakistan biggest benefactor, वही सिर्फ चाइना ही है। Then China is biggest factor है because its funding of the China Pakistan economic corridor जो सीपैक बन रहा है वो इस वजह से China is emerge as the Pakistan biggest benefactor. Because originally जो इस प्रोजेक्ट की जो वैल्यू है 46 बिलियन डॉलर, बट चाइना ने कमेंट कमिटेड है कि वो 62 बिलियन डॉलर तक इसकी प्रोजेक्ट की वैल्यू बनाए रखेगा या इसमें इतना इन्वेस्ट करेगा पाकिस्तान में। सो, पाकिस्तान इसी वजह से खुश है बिकॉज पाकिस्तान का अभी जो पाकिस्तान का जो फॉरेन एक्शन फॉरेन रिजर्व है वो मुश्किल से 10 से 12 बिलियन डॉलर तक है, और इतना इससे चार गुना, चार से पाँच गुना तो सिर्फ चाइना ही पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहा है। सो ऑब्वियसली पाकिस्तान क्यों नहीं खुश होगा। सो, और इसके अलावा Saudi Arabia also invested CPEC project. So यहाँ पे सऊदी अरेबिया सऊदी अरेबिया का डबल फेस दिखता है because Saudi Arabia also invested CPEC project. So एक तरफ तो वो चाइना सॉरी एक तरफ तो वो इंडिया को खुश कर रहा है बिकॉज उसका वो अपनी वो, वो इकोनॉमिक डाइवर्सिफाई और दूसरी तरफ वो सीपैक के प्रोजेक्ट पर जहाँ चाइना सॉरी जहाँ इंडिया की सॉवरेनिटी हर्ट करता है वो उसमें उस प्रोजेक्ट में वो सऊदी अरेबिया इन्वेस्ट कर रहा है। सो ये इससे यहाँ से इसके दो पहलू दिखाई देते हैं। So to the tune of the US और उसमें लगभग 10 बिलियन डॉलर तक इन्वेस्ट किया, but Pakistan now seem more interested. But Pakistan अभी जो हाल फिलहाल वो सिर्फ चाइना की तरफ ही इंटरेस्टेड कर रहा है कि जो भी इन्वेस्टेड जो भी इन्वेस्टमेंट आएगी वो बीजिंग या चाइना की तरफ से आएगी। सो पाकिस्तान लीडर और पाकिस्तान की जो लीडर जो हैं जो फ्री, उनकी फ्रीक्वेंट विजिट होती रहती है चाइना की तरफ, also play an important role because इससे पता चलता है कि चाइना की फॉरेन पॉलिसी में या चाइना की इंटरनल पॉलिसीज़ में, सॉरी गलत सॉरी मैं माफ़ी चाहता हूँ कि पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिसी या या पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में चाइना का कितना बड़ा आता है हाथ है। और इसके अलावा चाइना का नेपाल की इंटरनल और फॉरेन पॉलिसीज़ में भी चाइना का बहुत बड़ा हाथ है। सो अभी हाल फिलहाल में चाइना काफ़ी सारी कंट्री की फॉरेन पॉलिसीज़ को अपने अनुसार चेंज कर रहा है, जिसमें से एक बहुत बड़ा एग्जांपल पाकिस्तान और नेपाल है। सो इसके इम्प्लीकेशन क्या हो सकते हैं इंडिया पर? अभी तो हाल फिलहाल में जो Saudi Arabia India is favoured and supported Arab world, जो अभी तो इंडिया अरब वर्ल्ड को फेवर्ड कर रहा है and has work the diplomatic levels through high level visit. जितने भी हाई लेवल विजिट की वजह से अरब वर्ल्ड की कंट्रीज़ को, सऊदी अरेबिया या यूएई या कुवैत, इन सबको उनमें हाई लेवल विजिट करता है and open on opportunity for investment business. और इन सब चीज़ों की वजह से अरब वर्ल्ड के साथ रिश्ते कायम बनाए बनाए रखता है। ऑल्सो सऊदी अरेबिया के जो साइलेंस है जम्मू जम्मू कश्मीर के इशूज़ पर और सी ए एन आर सी जो चला था, इस वजह से इंडिया ऑल्सो सऊदी अरेबिया और ज़्यादा प्रोत्साहन करता है और ज़्यादा पसंद करता है।
और इसके बाद जो closer tie between China and Pakistan are worrying India, जो china pakistan के क्लोजर टाई हैं India को वरी करते हैं, स्पेशली जब स्टैंड ऑफ के दौरान जब हुआ था। बट इस दौरान सऊदी अरेबिया ने India को सपोर्ट किया, so India may have leverage over Pakistan. So इस वजह से pakistan पर एक लीवरेज होता है सऊदी अरेबिया की वजह से। आठ बट इन सब चीज़ इसके अलावा एक और पॉइंट है, जब सऊदी अरेबिया ने India का साथ दिया था, जब पुलवामा का अटैक जो हुआ था India में, जब उस टाइम फरवरी 2019 में जब हुआ था ये अटैक, पुलवामा अटैक, तो उसमें सऊदी अरेबिया ने यूएई जो यानी मतलब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और यूएसए के साथ pakistan पर प्रेशर डाला और जो हमारे विंग कमांडर जो थे अभिनंदन, उनको रिलीज़ कराने के लिए उन pakistan का प्रेशर डाला। सो जिसकी वजह से जिसको pakistan ने कैप्चर कर लिया था अभिनंदन को, विंग कमांडर अभिनंदन। और इसमें एक और चीज़ है कि जो next in the chain is the Pakistan के जो टर्की को जो सपोर्ट कर रहा है, जिसकी वजह से Saudi Arabia became angry because Turkey has been trying to position itself of the new leader of the Muslim world. So Turkey चाहता है कि वो मुस्लिम वर्ल्ड जो है उसका वो अपना जो मुस्लिम वर्ल्ड है वो मुस्लिम वर्ल्ड का वो टर्की खुद ही एक मतलब अपने आप को लीडर समझता है, मतलब बनाना चाहता है, जो कि अभी सऊदी अरेबिया ने उस पोजीशन होल्ड कर रखी है। सो ये तो सब चीज़ें हैं, लेकिन उसके अलावा बट ये तो इनके पर्सनल रीज़न है। But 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 when when thing come to trade money then there is no friend and there is no enemy, only interest exist in that point. So जब भी इकोनॉमी ट्रेड की बात आती है तो वहाँ पर ना ही फ्रेंड देखते हैं ना ही इनेमी देखते हैं, सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट देखे जाते हैं। सो, इसका मतलब ये है कि फॉरेन relation में ना ही कोई किसी का फ्रेंड है ना ही कोई किसी का इनेमी है, सिर्फ एक दूसरे के इंटरेस्ट ही देखे जाते हैं। सो, इसके काफ़ी सारे एग्जाम्पल हैं, like China Pakistan economic corridor, जिसमें चाइना 40 से 60 बिलियन डॉलर तक की इन्वेस्टमेंट कर रहा है pakistan में। और इसका pakistan कैसे साथ दे रहा है, सो pakistan और जो साठ बिलियन चालीस से साठ मिलियन डॉलर तक साठ बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर रहा है pakistan में। सो pakistan इसका साथ कैसे दे रहा है कि pakistan चाइना में जो उइगर मुस्लिम पर जो अत्याचार हो रहा है, जो काफ़ी सारे इश्यूज उइगर मुस्लिम के उठाए जा रहे हैं, उसमें pakistan चाइना को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा। सो इसी प्रोजेक्ट की वजह से Pakistan never criticise China on Uyghur Muslim issues. So और इसमें इसके अलावा सऊदी अरेबिया और चाइना के बीच में जो relation, इसके बारे में बताता हूँ मैं। सो इसमें सऊदी और चाइना के बीच में जो relation है, तो चाइना सऊदी का फर्स्ट मेन ट्रेड पार्टनर है आफ्टर यूएई। सो इसमें आप इस आर्टिकल में आपको पता चल जाएगा, China oil imports from top supplier Saudi Arabia rise 47% in 2019। So 2019 में चाइना ने अपना जो सप्लायर था, जो और सऊदी अरेबिया से ऑयल की सप्लाई थी वो 49 47% और इंक्रीज कर कर दी। सो इससे पता चलता है कि चाइना और सऊदी अरेबिया के बीच में कितना बड़ा ट्रेड, चाइना सऊदी अरेबिया कितना बड़ा ट्रेड पार्टनर है। सो सऊदी चाइना के इस रिलेशन पर थोड़ी नज़र बनाए रखनी पड़ेगी इंडिया को। सो इस सो सो इंडिया को अपनी फॉरेन पॉलिसी चेंज करनी है, बिकॉज ये सऊदी गैजेट का ये आर्टिकल है, उसमें लिखा है कि बोल चाइना, उसमें बोलता है कि चाइना और Saudi Arabia are natural partner in advancing belt and road initiative. So इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग सऊदी अरेबिया चाइना के belt and road belt and road initiative को सपोर्ट करता है। सो, एक तरफ तो Saudi Arabia Pakistan sorry India को सपोर्ट करता है, दूसरी तरफ वो चाइना के belt and road initiative plus CPEC जो china pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर को सपोर्ट करता है, जो कि चाइना की जो कि इंडिया की सॉवरेनिटी को हर्ट करता है। सो, इस वजह से इंडिया को सऊदी अरेबिया और चाइना के रिलेशन पर नज़र बनाए रखनी होगी। सो, इंडिया को अपनी फॉरेन पॉलिसी इन्हीं सब डायमेंशन सो इन्हीं सब डायमेंशन को माइंड में रख के माइंड में रख के किसी कंट्री के साथ रिलेशन इस्टेब्लिश करनी होगी और पाकिस्तान की तरह किसी और कंट्री पर पूरी तरह से डिपेंड नहीं होना, लाइक सऊदी अरेबिया पर डिपेंड हो जाए या यूएसए पर ही डिपेंड हो जाए, ऐसे किसी और कंट्री पर नहीं डिपेंड होना और ना ही पाकिस्तान जैसी गलती करनी है। सो, आज के इलेक्शन में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library YouTube channel and press the bell icon for more updates. धन्यवाद।